बेटर आइसाइट vivoute glasses असा माला पूर्चा कौर्स गये से जाचा मां दे डोलë यह जो मै कौर्स लेने वाला हूं अगला कौर्स बेटर आइसाइट विदाउट ग्लासेश उसके बारे मैं थोड़ा बताता हूं 1970 में मेरे आख में रेटिना के ओपर और तभी डॉक्टर ने मुझे बताया कि ऐसे ऐसे है फिर दवाई वगेरे हो गई और उसके बाद मेरा दिखना तो ठीक हो गया सर का दर्द बंद हो गया मगर उसके बाद मुझे चश्मा लग गया उसके बाद मैंने 30 साल चश्मा यूज़ करने के बाद मेरे मन में आया कि मैं ये चश्मा कैसे छोड़ सकता हूँ और इसलिए मैंने laser treatment ली डॉक्टर लोहिया के पाई जाके आउरंगाबाद में और उसके साथ में कुछ मंतरो उप्चारण करना शुरू किया और उसी के साथ में exercise चालू किये और एक साल में मैंने आस्ते आस्ते मेरा चश्मा छोड़ दिया तो जैसे मैंने चश्मा छोड़ा वैसे ही आप सब लोग भी ये फाइदा उठा सकते है इसकी guidance मुझे आप लोगों को देनी है और उसमें आएगा कि हमारी आख कैसे काम करती है आखों के exercises क्या है stargazing, fingertip, eye rotation और सब कुछ और उसी के साथ में आखों को stimulate करने के लिए कौन से कौन से points हम कैसे stimulate करने वाले है ये आख के नजडिक के point है, dangerous point बोले जाते है ये भी कैसे stimulate करना है आखों के पीछे के वाज़ू में सर के पीछे के points है और पाव के उपर के points है और उसके साथ में ये हाथ का point है और पाव में एक point है आईसे सब points लेके हम कैसे अपनी दुर्ष्टी सुधार सकते है ये मुझे आप लोगों को सिखाना है और जैसे मैंने ये चश्मा का छोड़ दिया वैसे ही आप सब लोग कुछ कर सकते हो बहुत सारे लोगों को मैंने इसी प्रकार से treatment दी उनको consultation की उनको सला दी और लोगों के चश्मा के नंबर कमती हो गए लोगों को दिखना अच्छा लगने लगा लोग चश्मे से दूर होते गए तो इसलिए Better Eye Sight Without Glasses नाम का कोर्स मैं जल्द ही लेने वाला हूँ अंदाज से एक हफते के बाद समझो तो उसमें क्या करना है कैसे करना है मैं उसमें सिखाऊंगा और जो मेरा experience है मेरी experience से ही मैं सिखाने वाला हूँ क्योंकि आज मेरी उमर 64 साल की है और लोगों को 40-50 में ही चश्मा लगता है मैं 64 साल का होके भी सब काम बिना चश्मे के करता हूँ मोबाइल देखने के लिए मुझे चश्मा नहीं लगता थोड़ा हलका सा है नमबर मेरा मगर कितना है वो चेक करने के लिए भी मैं 20 साल में डॉक्टर के पास गया नहीं हूँ तो ऐसी बात है तो हरत कोई आदमी थोड़ी कोशिश करे तो चश्मे से चुटकरा हो सकता इसका और यह सिर्फ चश्मे के लिए नहीं है तो अर्ली कैटरेक्ट है कैटरेक्ट शुरू हो गया तो भी यही ट्रीट्मेंट हम लोग कैसे कर सकते हैं ग्लॉकोमा है तो भी ट्रीट्मेंट आखों में पानी आता है, आखों में सुजन होती है, आख लाल होते हैं, या और जो जो भी कुछ आखों की तकलिफ है, वो सभी तकलिफों के लिए ये treatment कैसी करनी है, ये मैं ये में से सिखाने वाला हूँ, और वो कोर्स का नाम है Better Eyesight Without Glasses, ग्लासे कैसे छुड़वा सकते हैं, तो ये सब एक अंदज से दो घंटा या अड़ाई घंटे का कोर्स रहेगा, और जैसे मैं उसको फाइनलाइज करूंगा, आप लोगों को इसकी ये आजाएगी, या नोटिस आजाएगी, और जो चाहिए, वो यहाँ जाइन हो सकते हैं, हर्यों, चाहता हूँ मैं एक better eyesight without glasses का कोर्स करूं, मेरी उमर 64 साल की है, और मैं पिछले 20 साल से चश्मा नहीं वापर रहा हूँ, जभी मैं 30 साल ने चश्मा यूज किया था मैंने, पहले 30 साल में मैंने चश्मा यूज किया, और अभी आगे के 20 साल में नहीं यूज कर रहा हूँ, मे बोला था मैंने कुछ नहीं किया, तो मैंने जो तरीके इस्तेमाल किये, मैंने जो किये, और मैं लोगों को जो भी treatment देता हूँ, वो सभी treatment आप लोगों को मैं सिखाना चाहता हूँ, ताकि लोग अपना अपना चश्मे से चुट कर अपाए, मराठी में एक book है, एक तो better eyesight without glasses नाम का एक बहुत पूराना English book है, दुसरा एक मराठी में book है, आप चाहिए तो आप वो भी ढूड़ो, जिसका नाम है फेकुंद्यातो चस्मा, आणि हाजो मानुस है तेंचा माला नाव अठवत नहीं है, हल्ली दारा महतरा हलोई मी, पन नाव अठवत नहीं है माला, पन तो मानुस स्वता, MS है, सर्जन है, आणि हा मानुस हिंदू कॉल्नी मदे, कुठे तरी हिंदू कॉल्नी मदे, पहार्टे चा वेडेला चस्मा सोडन्याचे क्लासेज गेतो, medical doctor अस्ञेला माणुस कारण ट्याल स्वताला अनुभो आलेला आए, आणि त्याचेद लेला एकत्री पणानी ल्ोक अजय नाव गुंदू काड़न्याचस्ती, बे onc नेयुकसेद ब्लेला खुब लोकाना खुब प्रच्चंड वठा फरक पड़लेला आया चतना, तो अपन तो कोर्स पुर्चा मी लोकर्स एरेंज करतो है, थोड़ी तेची प्रेजेंटेशन से थोड़ी तेची बनवन, तारण दिसलत तेचे ज्यास्ति मजा है, ते सगला बश्टी दिसलत है, अता मतला? हरियूँ, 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 हरियूँ